गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with ravi thakur पर। तो चलिए आज की the Hindu editorial vocabulary की शुरुआत करते हैं। आज की vocabulary में जो एडिटोरियल पहला दिया गया है हिंदू का, वो दिया गया है अमेरिका के बारे में, यूएसए के बारे में। वहाँ पे भीड़ ने कुछ अभी झड़पें हुई हैं भीड़ के द्वारा, क्योंकि जो जो बिडेन है वहाँ के, जो कमिंग राष्ट्रपति है, उन्होंने भी शपथ लेनी है ट्वेंटियथ ऑफ Jan को। तो इसके रिगार्डिंग दिया गया है पूरा एडिटोरियल। अभी ट्रंप जो है वो तैयार तो हो गए हैं सत्ता हस्तांतरण करने के लिए, अपनी सीट छोड़ने के लिए, पर फिर भी वहाँ पे हिंसक झड़पें हो रही हैं। तो उसके रिगार्डिंग दिया गया है पहला एडिटोरियल। और जो दूसरा एडिटोरियल दिया गया है बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा एडिटोरियल दिया गया है आपका, अभी जो इंडिया में है, हमारे भारत में है, स्वाइन फ्लू के केसेस बढ़ रहे हैं। दो तीन राज्य तो हाई अलर्ट पे हैं, चार एक राज्य हैं हाई अलर्ट पे। मध्य प्रदेश है आपका, राजस्थान है, हिमाचल है और हरियाणा है, केरला भी है। तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा इसके रिगार्डिंग भी। स्वाइन फ्लू पक्षियों से फैलता है, पक्षियों से या जानवरों से फैलता है स्वाइन फ्लू, तो उसके रिगार्डिंग है दूसरा एडिटोरियल, तो उसको आप ध्यान से पढ़िएगा। तो इन दोनों एडिटोरियल में से मैंने vocabulary ली है और आप the Hindu editorial daily basis पे पढ़ा कीजिए। मैं बार बार आपको बोलता हूँ, इससे आपकी दो तीन चीज़ें इंक्रीज हो जाएंगी बहुत अच्छी तरह से, एकदम स्किलफुल हो जाएंगी। कौन कौन सी? एक तो करंट अफेयर आपका एकदम स्ट्रांग हो जाएगा, क्योंकि एडिटोरियल में उस उन्हीं इश्यूज़ के बारे में डिस्कस किया जाता है जो करंटली हो रहे होते हैं। एक तो करंट अफेयर है, दूसरी आपकी रीडिंग स्पीड बढ़ेगी, आदत आपकी बनेगी पढ़ने की, और तीसरी vocabulary तो इम्प्रूव हो ही रही है, क्योंकि vocabulary आप रट के नहीं कर सकते हो जब तक आपको ये पता नहीं होगा कि कौन सा वर्ड किस कंटेक्स्ट में यूज़ हो रहा है, तब तक कोई फ़ायदा नहीं है उसका। तो आप प्लीज़ रिक्वेस्ट है मेरी, the Hindu editorial daily basis पे पढ़ा कीजिए। तीस चालीस मिनट लगेंगे, इससे ज़्यादा नहीं लगता है टाइम। तो चलिए शुरुआत करते हैं। थोड़ा ज़्यादा मैंने शायद बोल दिया, आपका थोड़ा सा ज़्यादा समय ले लिया। तो चलिए शुरुआत करते हैं vocabulary की। तो आज की vocabulary का पहला वर्ड है इंसाइटमेंट। इंसाइटमेंट यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी को उकसाना, भड़काना या किसी को किसी तरह से किसी को उत्तेजना पैदा करना, उत्तेजित करना, तो उसे बोला जाता है इंग्लिश में incitement. If someone is accused of incitement to violent और illegal behaviour, they are accused of encouraging people to behave in that way. That is called incitement. Next word है रेप्लीट। रेप्लीट यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी चीज से पूरी तरह से भरा हुआ होना, परिपूर्ण होना, उसको बोला जाता है replete. To be replete with something means to be full of it, that is called replete. अगला शब्द है रिकॉन्वीन। रिकॉन्वीन यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी कानून को या किसी बैठक को, किसी मीटिंग को कुछ समय के बाद दोबारा शुरू करना, दोबारा बुलाना, उसको बोला जाता है रिकॉन्वीन। ये वर्ड यूज हुआ है अभी, पहले जो बिडेन जीत गए थे तो उसके बाद अभी उन्होंने शपथ लेनी है, तो उसके रिगार्डिंग जो पूरी फॉर्मेलिटीज है वो दोबारा करनी है, तो उसके रिगार्डिंग ये वर्ड यूज हुआ है। आप एडिटोरियल में देख सकते हैं।
Reconvene. If a legislature, court and conference reconvenes or if someone reconvenes it, it meets again after a break. That is called reconvene. अगला शब्द है टेंटामाउंट। टेंटामाउंट यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी एक बात का, हम किसी, हम दो बातों की या दो स्थितियों की बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो किसी एक स्थिति का या किसी एक बात का किसी दूसरे से कंपेयर करने पर पहले वाली स्थिति या बात का बहुत ज़्यादा गंभीर परिणाम या जोखिम भरे परिणाम होना, उसको बोला जाता है tantamount. If you say that one thing is tantamount to another more serious thing, you are emphasizing how bad, unacceptable or unfortunate the first thing is by compare it to the second thing. That is called tantamount. Next word है विशस। विशस यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी के प्रति बहुत ज़्यादा द्वेषपूर्ण भावना रखना, बहुत ज़्यादा कटु भावना रखना या उसको हानि, किसी तरह का नुकसान पहुंचाने का प्रयास करना, उसको बोला जाता है विशस। विशस, विशस ये वर्ड हम ऐसे व्यक्ति के लिए भी यूज कर सकते हैं जो बहुत ज़्यादा, अ, दयाहीन हो, क्रूर हो, बहुत ज़्यादा निर्दयी हो, उसे भी बोला जाता है vicious. Cruel, done in order to hurt somebody or something, that is called vicious. अगला शब्द है विट्रॉयल। विट्रॉयल यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। विट्रॉयल का मतलब होता है अपने भाषण में किसी की आलोचना करना, उसके प्रति बहुत गंदे शब्दों का, बहुत कटु शब्दों का इस्तेमाल करना, उसे बोला जाता है vitriol. If you refer to what someone says or writes a vitriol, you disapprove of it because it is full of bitterness and hate and so causes a lot of distress and pain. That is called vitriol. Next word है disenchantment. Disenchantment यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी बात को लेकर या किसी स्थिति को लेकर या किसी चीज को लेकर हताश होना, परेशान होना, निराश हो जाना, उसे बोला जाता है disenchantment. Disenchantment is the feeling of being disappointed with something and no longer believing that it is good or worthwhile. That is called disenchantment. Next word है अनप्रेसिडेंटेड। अनप्रेसिडेंटेड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है ऐसी कोई बात या ऐसी कोई घटना जो आज से पहले कभी घटित ना हुई हो। हम बोल सकते हैं उसको अभूतपूर्व और अद्वितीय, और इंग्लिश में उसको बोला जाएगा unprecedented. Never having happened or existed before, that is called unprecedented. अगला शब्द है एंगस्ट। एंगस्ट यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी स्थिति या हम बोल सकते हैं किसी बात के बारे में या अपनी लाइफ के बारे में हमेशा चिंतित रहना या फिर व्याकुलता की भावना होना, उसे बोला जाता है angst. A feeling of anxiety and worry about a situation or about your life, that is called angst.
अगला शब्द है इनेविटेबल। इनेविटेबल यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है ऐसी कोई बात या ऐसी कोई घटना जिससे बचा ना जा सके, जिसे टाला ना जा सके, तो उसे बोला जाता है inevitable. If something is inevitable it is certain to happen and can not be prevented और avoided, that is called inevitable. अगला शब्द है मॉरिबंड। मॉरिबंड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी भी स्थिति के बारे में हम बात कर रहे हैं या कोई भी चीज़ है जो बहुत बुरी अवस्था में है, उसकी कंडीशन बहुत ख़राब है, या हम बोल सकते हैं बिल्कुल मरी हुई अवस्था, मृत प्राय या मरणासन्न अवस्था में होना, तो उसको बोला जाता है इंग्लिश में moribund. In a very bad condition, और हम बोल सकते हैं dying, that is called moribund. अगला शब्द है कर्ल्ड। कर्ल्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है, उसी के रिगार्डिंग यूज हुआ है, देखिए ये शब्द स्वाइन फ्लू के रिगार्डिंग, कि कुछ पशुओं एवं उसके समूह, कुछ पशु या पक्षी हैं, उनकी संख्या को कम करने के लिए, वो ग्रुप है, उनकी संख्या को कम करने के लिए उन्हें मार देना because of that swine flu, तो उसको बोला जाता है culled. To kill a number of animals in a group of group to prevent the group from becoming too large, that is called culled. Next word है विजिलेंट। विजिलेंट यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी भी काम को करने में एकदम सावधान रहना, चौकसी बरतना, सतर्क, सतर्कता बरतना, एकदम से मुस्तैद रहना, एकदम से चौकन्ना रहना, उसको बोला जाता है vigilant. Someone who is vigilant gives careful attention to a particular problem or situation and concentrates on noticing any danger or trouble that there might be. That is called a vigilant. और आज की the Hindu editorial vocabulary का अंतिम शब्द है पेंडेमिक। पेंडेमिक तो बहुत कॉमन सा शब्द हो गया है अब, जब से कोविड नाइन्टीन आया है। पेंडेमिक यहाँ नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है ऐसा कोई रोग, ऐसे कोई बीमारी, महामारी जो सर्वव्यापी, देशव्यापी, विश्वव्यापी फैली हो, उसको बोला जाता है। ऐसी बीमारी, महामारी को बोला जाएगा, ऐसे रोग को बोला जाएगा pandemic. A disease that spreads over a whole country और the whole world, that is called pandemic. तो ये आज की vocabulary का अंतिम शब्द था। यदि आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो, आपने वीडियो से कुछ सीखा हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को अपने फेसबुक पे, अपने व्हाट्सएप पे शेयर कर दीजिएगा। तो आज की the Hindu editorial vocabulary में इतना ही। Thank you, thanks for watching.